आधार कार्ड के साथ पैन कार्ड को लिंक करना कंपलसरी है, जो कि पहले फ्री में लिंक होता था। उसके बाद गवर्नमेंट ने पाँच सौ रुपये चार्ज कर दिया, उसके बाद अभी हज़ार रुपये चार्ज चल रहा है। लेकिन अगर आप 31 मार्च 2023 तक को अगर आप लिंक नहीं करते हैं तो उसके बाद आपको दस हज़ार रुपये चार्ज जो है वो पे करना पड़ेगा। तो इससे अच्छा है कि अभी आप एक हज़ार रुपये पे करके अपने आधार के साथ अपने पैन को लिंक कर दें। पर आप जैसे ही हज़ार रुपये फ़ाइन भरते हैं उसके बाद पाँच से छः दिन के बाद अपने आधार के साथ आप पैन को लिंक कर पाएंगे, क्योंकि पाँच से छः दिन का टाइम लेता है अपडेट होने में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप एक हज़ार रुपये फ़ाइन कैसे पे कर सकते हैं। तो उसके लिए आप अपने लैपटॉप, कंप्यूटर या फिर मोबाइल में कोई सा भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिए, जैसे कि मैंने यहाँ पर किया है। और यहाँ पर आपको पोर्टल सर्च करना है income tax dot government dot in. आप इस साइट को सर्च कर लेंगे और उसके बाद सबसे पहले ही आपके पास लिंक आ जाएगी income tax dot government dot in और यहाँ पर आपको इनकम टैक्स पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर से आप नीचे स्लाइड कर देंगे, यहाँ पर आप लिंक आधार स्टेटस इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आप अपना पैन कार्ड का नंबर एंटर कर देंगे, यहाँ पर आप अपने आधार कार्ड का नंबर एंटर कर देंगे। डिटेल्स एंटर करने के बाद यहाँ पर व्यू लिंक आधार स्टेटस इसके ऊपर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आपके आधार पैन लिंक का स्टेटस आपको शो कर दिया जाएगा। अगर आपके पैन के साथ आपका आधार कार्ड लिंक है तो यहाँ पर आपको बताया जाएगा कि ऑलरेडी लिंक्ड है, और अगर नहीं है तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह बताया जाएगा PAN not linked with Aadhaar, please click on link Aadhaar. तो अभी हमें पैन के साथ आधार लिंक करना है, तो उसके लिए यहाँ पर इस लिंक आधार इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं वहाँ पर क्लिक कर देता हूँ और आपके पास कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर से नीचे स्लाइड कर देना है। दोस्तों यहाँ पर आप अपने पैन कार्ड का नंबर एंटर कर देंगे और यहाँ पर अपने आधार कार्ड का नंबर एंटर कर देंगे। मैंने दोनों डिटेल्स एंटर कर दी है। उसके बाद यहाँ पर से नीचे स्लाइड कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर हमें एक बात बताई गई है जो कि आपके लिए जानना ज़रूरी है। यहाँ पर हमें टोटल चार कैटेगरी दी गई है। अगर आप इन चार कैटेगरी में से कोई एक है तो अगर आप पैन के साथ आधार लिंक नहीं करेंगे तो चल जाएगा, यानी कि तो आपको पैन के साथ आधार लिंक करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो इसमें सबसे पहली कैटेगरी है एन आर आईज, यानी कि अगर आप एन आर आई है तो अगर आप पैन के साथ आधार लिंक नहीं करेंगे तो चल जाएगा। दूसरी कैटेगरी है कि आप इंडिया के सिटीज़न नहीं है। तीसरी कैटेगरी है कि आपकी एज 80 साल से ऊपर की है, यानी कि आपके घर में कोई ऐसा इंसान है जिसकी एज 80 साल से ऊपर की है, तो अगर वो लिंकिंग नहीं करेगा तो चल जाएगा। और अगर आप आसाम, मेघालय या फिर जम्मू एंड कश्मीर में से है तो भी आप अगर लिंक नहीं करेंगे तो चल जाएगा, आपको लिंक करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप इन चारों कैटेगरी में नहीं आते हैं तो आपको पैन के साथ आधार को लिंक करना पड़ेगा। तो उसके लिए जैसे कि हमने यहाँ पर पैन और आधार की डिटेल एंटर की, वो डिटेल एंटर करने के बाद यहाँ पर नीचे वैलिड पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर continue to pay through e pay tax इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आप अपना पैन कार्ड नंबर एंटर कर देंगे। कंफर्म करने के लिए यहाँ पर फिर से पैन नंबर एंटर कर देंगे और यहाँ पर अपना कोई सा भी मोबाइल नंबर एंटर कर देंगे ओटीपी वेरिफिकेशन के लिए।
और नीचे स्लाइड करके यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। आपने जो मोबाइल नंबर एंटर किया था उसके ऊपर एक वन टाइम पासवर्ड यानी कि ओटीपी आएगा, जो कि आप यहाँ पर एंटर कर देंगे और नीचे कंटिन्यू कर देंगे। यहाँ पर आपको बताया जाएगा आपका ओटीपी सक्सेसफुली वेरीफाई हो चुका है और यहाँ पर आपका पैन कार्ड आपको शो कर दिया जाएगा और उस पैन कार्ड में जो भी नाम, सरनेम, मिडल नेम वगैरह है उसके फर्स्ट और लास्ट जो कैरेक्टर है वो यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि शो कर दिए जाएंगे, जिससे कि आपको पता चले कि ये आपका ही पैन कार्ड है, आप गलती से किसी और का पैन तो नहीं भर रहे। तो आप यहाँ पर से ये भी इस तरह चेक कर सकते हैं और यहाँ पर नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपके पास तीन ऑप्शन शो कर दिए जाएंगे। सबसे पहला होगा इनकम टैक्स, दूसरा है इक्विलाइजेशन और तीसरा है फ़ी अदर पेमेंट्स। तो यहाँ पर आपको सबसे पहला वाला जो ऑप्शन है इनकम टैक्स, उसके नीचे यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको सबसे पहले तो असेसमेंट ईयर जो है वो सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों याद रखिए असेसमेंट ईयर में आपको 2023-2024 इसको ही सिलेक्ट कर लेना है। आपको 2022-23 नहीं सिलेक्ट करना है क्योंकि वो फाइनेंशियल ईयर है, ना कि असेसमेंट ईयर। तो हमें यहाँ पर असेसमेंट ईयर जो है वो सिलेक्ट करना है, जो कि है 2023-24, जो कि हम यहाँ पर से सिलेक्ट कर लेते हैं। नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा type of payment minor head, तो नीचे यहाँ पर आपको सिलेक्ट पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा अदर रिसिप्ट्स, तो आपको इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। दोस्तों याद रखिएगा खास कि आपको यही अदर रिसिप्ट वाला ऑप्शन जो है वो सिलेक्ट कर लेना है। इसके अलावा आपको कोई और ऑप्शन जो है वो सिलेक्ट नहीं करना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका जो पैसा है वो टोटली लॉस्ट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर अदर रिसिप्ट्स इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ और नीचे यहाँ पर आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। आप स्टेप टू पे चले आएंगे और यहाँ पर आपको काफ़ी सारे जो स्लॉट्स है वो दिखाई दे जाएंगे, जैसे कि टैक्स है वो ज़ीरो है, surcharge zero, cess zero, interest zero, penalty zero और जो अदर का जो ऑप्शन है उसके नीचे आपको हज़ार दिखाई दे जाएंगे। यानी कि आपको कोई भी यहाँ पर अमाउंट ऐड नहीं करनी है, यहाँ पर अपने आप ही एक हज़ार रुपये फिल हो जाएंगे। तो उसके बाद यहाँ पर से आपको नीचे स्लाइड करके यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप पेमेंट के पेज पर आ जाओगे। आप नेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हैं और डेबिट कार्ड से भी कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको काफ़ी सारे जो बैंक के ऑप्शन है वो मिल जाएंगे। अगर आप डेबिट कार्ड से करना चाहते हैं तो यहाँ पर काफ़ी सारे बैंक्स जो है वो दिख जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर एसबीआई का कोई ऑप्शन नहीं है और अगर आप डेबिट कार्ड से पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे बैंक के जो ऑप्शन है वो देखने को मिल जाएंगे। तो आ, मैं यहाँ पर नेट बैंकिंग के ज़रिए पेमेंट करने वाला हूँ। दोस्तों यहाँ पर एसबीआई बैंक तो नहीं है तो आपको कोई अदर बैंक से ही पेमेंट करना होगा। जैसे कि मैं कोटक के ज़रिए करने वाला हूँ तो यहाँ पर मैं कोटक को सिलेक्ट कर लेता हूँ और नीचे स्लाइड करके यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। आप जैसे ही वहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो बेसिक डिटेल्स है वो सभी आपके पास यहाँ पर शो कर दी जाएगी, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर से मैं नीचे स्लाइड कर देता हूँ और अभी आप पे नाउ इसके ऊपर क्लिक कर देंगे और आपके पास कुछ इस तरह का अग्रीमेंट बॉक्स आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको I agree कर देना है और नीचे आप सबमिट पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर से आपको आपकी पेमेंट जो है वो कंप्लीट कर देने हैं। तो चलिए मैं कंप्लीट कर देता हूँ। आपका पेमेंट जैसे ही कंप्लीट हो जाता है यहाँ पर आपको बता दिया जाएगा थी challan payment is successful. यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करके आपने जो एक हज़ार रुपये पे करिए है उसकी आप रिसिप्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर डाउनलोड की है, कुछ इस तरह की आपके पास रिसिप्ट जो है वो आ जाएगी। तो दोस्तों कुछ इस तरह आप लेट फ़ी जो है हज़ार रुपये फ़ाइन जो है वो पे कर सकते हैं ऑनलाइन। ऑनलाइन ये हज़ार रुपये पे होने के बाद आपको पाँच से छः दिन के बाद आपको आधार और पैन लिंक करने की ट्राई करनी है, क्योंकि पाँच से छः दिन का टाइम लगता है साइट पे अपडेट होने में। तब कुछ इस तरह आपको एक हज़ार रुपये फ़ाइन पे करना है। उम्मीद है वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको कुछ कन्फ्यूजन है तो आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहे।